Students, मैं Vijay सिंह आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Jeena Seekho में स्वागत करता हूं। Students, आज हम एमएलटी की क्लास में hematology सब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे और उसके बारे में जानेंगे। Students, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि एमएलटी डिपार्टमेंट का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट, अ, हम इसमें ब्लड के बारे में जानेंगे। तो चलिए Students, अब हम इस टॉपिक को और इस सब्जेक्ट के बारे में जानते हैं और पढ़ते हैं। Students, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मैं आप लोगों को डेली इस तरह से टीच कर रहा हूँ और मैं आप लोगों को डेली कुछ न कुछ नई चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। Students, उसी तरह से आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ जिसमें हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे। तो Students, इस सब्जेक्ट में हम ब्लड के बारे में जानेंगे। तो hematology, hematology is the branch of science which deals with the study of blood and its components. Students, ये hematology is the branch of science, ये साइंस की एक शाखा है जिसमें हम ब्लड के बारे में पढ़ते हैं और उसके कंपोनेंट्स के बारे में जानते हैं। Students, ये hematology की डेफिनेशन है और इसमें हम ब्लड के बारे में पढ़ते हैं और ब्लड के बारे में जानते हैं और जानेंगे और ब्लड के कंपोनेंट्स के बारे में जानेंगे। Students, मैं बताना चाहूँगा जो हेमा वर्ड है उसका हेमा वर्ड का मतलब जो होता है वो ब्लड है और लोजी मतलब स्टडी। तो हेमा ब्लड लोजी स्टडी यानी कि ब्लड टू स्टडी। तो इस सब्जेक्ट में हम ब्लड की स्टडी करेंगे और ये साइंस की शाखा है। और अब हम ब्लड को जानते हैं कि ब्लड क्या है। तो ब्लड क्या है? ब्लड एक फ्लूइड है, कनेक्टिव टिश्यू फ्लूइड है जो कि ह्यूमन बॉडी में, एनिमल्स में पाया जाता है। Students, ब्लड एक स्पेशल किस्म का कनेक्टिव टिश्यू होता है जो कि ह्यूमन बॉडी में पाया जाता है। तो वो हम इस सब्जेक्ट में ब्लड क्या है, ब्लड के कंपोनेंट्स क्या है, ब्लड से होने वाली डिजीज़ क्या है, वो सब चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। तो चलिए ब्लड के बारे में जानते हैं हम। Blood is a specialized connective tissue which is fluid in nature. तो ये एक कनेक्टिव टिश्यू होता है जो कि फ्लूइड तरल के रूप में मौजूद होता है।
तरल के रूप में, फ्लूइड के रूप में पाया जाता है। Students, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि ब्लड एक स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है और ये फ्लूइड है, एक लिक्विड की तरह है, एक तरल है। Students, ब्लड जो होता है, ब्लड को अगर हम एक टेस्ट ट्यूब में रखें, टेस्ट ट्यूब में रखें और उस ब्लड को टेस्ट ट्यूब में रखने के बाद अगर हम देखते हैं कुछ समय के बाद या उसे सेंट्रीफ्यूज़ किया जाए। अब सेंट्रीफ्यूज़ क्या होता है Students, ये भी हम पढ़ेंगे। यानी कि ब्लड को सेपरेट किया जाए, उसके भारी पार्ट को अलग कर दिया जाए और हल्के पार्ट को अलग निकाल दिया जाए, तो वो एक इंस्ट्रूमेंट होता है सेंट्रीफ्यूज़। तो सेंट्रीफ्यूज़ में अगर ब्लड को रख के सेंट्रीफ्यूज़ किया जाए और उसके बाद उसके भारी जो ब्लड के भारी तत्व होते हैं उनको अलग निकाल लिया जाए और जो हल्के सब्सटेंस हैं उनको अलग निकाल दिया जाए, तो ब्लड सेपरेट हो जाता है। अब ब्लड के जो भारी पार्ट्स हैं जब हम सेपरेट करेंगे तो ब्लड कुछ इस तरह से दिखाई देगा। मैं आपको डायग्राम में दिखाता हूँ, कुछ ब्लड इस तरह से दिखाई देगा। तो इसमें क्या है, जो आरबीसी है नीचे बैठ गया है, जो आप रेड कलर का नीचे देख रहे हैं, और कुछ येलो कलर का लिक्विड जो है वो ऊपर की ओर निकल गया है। तो जाहिर सी बात है जो भारी पदार्थ होते हैं, एलिमेंट्स हैं, वो नीचे बैठ गए हैं और लाइटर जो पार्ट है वो ऊपर की ओर आ गया है। तो जो लाइटर पार्ट आप ऊपर की ओर देख रहे हैं उसे प्लाज्मा कहते हैं और जो नीचे बैठा हुआ हिस्सा है उसे रेड ब्लड सेल कहते हैं, आरबीसी कहते हैं। Students, आरबीसी और प्लाज्मा के बीच में एक आप ध्यान से देख रहे होंगे, देखेंगे तो बीच में एक लेयर दिखाई दे रही है, मोटी लेयर दिखाई दे रही है। एक बीच में प्लाज्मा और ब्लड के बीच में एक लेयर है जिसे हम लोग बफी कोट कहते हैं। Students, ये ब्लड को हमने एक सेपरेट करने के बाद देखा कि ब्लड को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया। आरबीसी अलग हो गया, बफी कोट अलग हो गया, प्लाज्मा अलग हो गया। Students, अब आपके सामने एक दूसरी तरफ दूसरी ट्यूब दी हुई है जिसमें ब्लड को जमाया गया है। यानी कि Students, अगर ब्लड को हम डायरेक्ट ही किसी प्लेन ट्यूब में रखते हैं तो वो ब्लड जो होता है वो क्लॉट हो जाता है। आप लोग सुने होंगे या देखे भी होंगे कि कई बारी ब्लड जो है क्लॉट हो जाता है। तो ब्लड जो क्लॉट होता है वो क्या है Students, एक ट्यूब आप एक अब एक दूसरी तरफ जो ट्यूब देख रहे हैं उसमें ब्लड क्लॉट हो चुका है। तो यानी कि जब ब्लड प्लेन ट्यूब में रखा जाएगा तो उसमें अगर ब्लड क्लॉट होता है, क्लॉट हो जाता है, प्लेन ट्यूब में अगर हम ब्लड को रखते हैं तो वो क्लॉट हो जाता है। जब ब्लड क्लॉट हो जाता है तो उसका जो लिक्विड पार्ट होता है, यानी कि जो ऊपर हल्का पार्ट ऊपर आएगा, और जो हमने अभी मैंने आपको बताया कि जो भारी सब्सटेंस हैं, एलिमेंट्स हैं, वो नीचे बैठ जाते हैं। तो जब क्लॉट ब्लड नीचे बैठ जाएगा, आरबीसी नीचे बैठ जाएंगे और ऊपर एक liquid colour, sorry liquid part, yellow colour का लिक्विड पार्ट जब ऊपर आएगा तो उसको हम सीरम कहते हैं। Students, अब हमने ये आज जाना कि ब्लड को अगर हम प्लेन ट्यूब में रखते हैं तो उसका जो भारी पार्ट नीचे बैठेगा वो आरबीसी नीचे बैठता है, और ऊपर प्लेन ट्यूब में जो ऊपर होगा वो येलो कलर का जो लिक्विड पार्ट है उसे हम सीरम कहेंगे।
Students, अब हमने ब्लड के बारे में जाना कि ब्लड में किस तरह से आरबीसी, किस तरह से सीरम, किस तरह से प्लाज्मा, ये सब पार्ट्स जो हैं किस तरह से हम ब्लड में से ही अलग-अलग निकाल सकते हैं। तो इस तरह से Students हम इस सब्जेक्ट में इन सभी चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन में जानेंगे, और इसके अलावा इसमें होने वाली डिजीज़, कौन सी डिजीज़ होगी, किस तरह से हम इसको रोक सकते हैं, प्रिवेंशंस क्या हैं और साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं, और ये सब चीज़ें भी हम इस सब्जेक्ट में ब्लड से रिलेटेड डिजीज़ के बारे में और उनकी प्रिवेंशंस और ट्रीटमेंट के भी कुछ पार्ट्स को जानेंगे। इसमें ट्रीटमेंट तो ज़्यादा हम नहीं देखेंगे, लेकिन हम इनके डिजीज़ के बारे में और किस तरह से हम इस डिजीज़, होने वाली डिजीज़ को रोक सकते हैं, इन चीज़ों को ज़रूर हम इसमें पढ़ेंगे। तो Students, आज के लिए इतना ही। आज हमने सब्जेक्ट के बारे में जाना और Students ब्लड के बारे में जाना और ब्लड की कुछ चीज़ें जानी। Students, इस तरह से हम इन टॉपिक्स को कंप्लीट कर रहे हैं। और Students, मैं आपको बताना चाहूँगा, इससे पहले मैंने आपको बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी की इंट्रोडक्शन पार्ट्स और उनका कुछ बैकग्राउंड बताया है, जिसमें हमने जाना है कि हम इन सब्जेक्ट्स में क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे। Students, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में फिर आगे और किसी नॉलेज के साथ आपके पास आएंगे, और तब तक के लिए thank you, take care, bye bye students.